नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं देखने जा रहा हूं वो वीडियो है रिबाहा इमरान का और इसका टाइटल है Pakistan government orders to intake sattu lassi instead of tea. तो बड़ा अजीबोगरीब फैसला है और जाहिर सी बात है कि क्यों है ये हम सब जानते हैं कि महंगाई बढ़ चुकी है, हालात ख़राब है, पैसे हैं नहीं और आ, मुश्किल बढ़ती जा रही है वहाँ के लोगों की। तो चलिए देखते हैं ज़रा पाकिस्तान की जनता जो है वो क्या कह रही है।
मेरे आज के प्रोग्राम का सवाल ये है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने पाकिस्तानी अवाम के लिए एक नया तोहफ़ा पेश किया है और वो तोहफ़ा ये है कि जो हमारा एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनको ये एडवाइस की है कि आप अपनी एजुकेशन में, कॉलेजेस में, स्कूल में, यूनिवर्सिटीज़ में ये कहें कि जो बायकॉट कर दें चाय को, टी को, ताकि जो है इम्पोर्ट हम करना मुश्किल हुआ है उनके लिए चाय को उसकी जगह जो है वो रिप्लेस करके सत्तू या लस्सी का इस्तेमाल करना शुरू कर दें। क्या कहना चाहेंगे आप कि इस तरह की स्टेटमेंट्स आ जाना और मुल्क के जो हालात है वो भी आपके सामने है, क्या कहना चाहेंगे इस पूरे क्राइसिस को देखते हुए?
यार बहुत ही नॉनसेंस स्टेटमेंट है कि आप चाय छोड़ के सत्तू पिएं और आपकी बिजली पूरी नहीं हो रही तो चलो जनाब हड़ताल कर दें, दुकानें बंद कर दें, बिजली पूरी कर लें। ये वो बातें जो बच्चों वाली बातें होती हैं ना, बिल्कुल चाइल्डिश, तो ये तो कोई भी कर सकता है। भाई आप अब गवर्नमेंट में आए हो, आप एडमिनिस्ट्रेटर हो, आपके पास हाईली क्वालिफाइड लोग हैं, आपकी बड़ी एक मजबूत टीम है और बल्कि आपकी एडमिनिस्ट्रेशन के तो बड़े दावे थे और बड़ी बातें होती थी, तो अब प्रूव करो ना, अब काम करो, पता चले, कोई स्ट्रेटजी बनाओ और अपनी बजाय इसके कि आप अपनी इनकम बढ़ाओ, अपनी एक्सपोर्ट्स बढ़ाओ, आप चीज़ों पे पाबंदी लगा रहे हो। पिछले दिनों आप इंपोर्ट्स पे पाबंदी लगा दी, काफ़ी सारे आइटम्स पे पाबंदी लगा दी और अब कह रहे हैं कि चाय ना पियो, सत्तू पियो। What the hell is this?
Sir
अच्छी बात है जनाब, आजकल सत्तू पीना चाहिए, लस्सी पीनी चाहिए। जितनी गर्मी है, आपको भी पसीना आया हुआ है, हमें भी पसीना आया हुआ है, वैसे भी गर्मी बहुत ज़्यादा हुई है, तो लस्सी पीनी चाहिए, सत्तू पीना चाहिए। ये अच्छी बात है, अच्छा आइडिया है।
आइडिया अच्छा है। तो ये बताएं कि फजूल सी स्टेटमेंट्स आ जाना, मतलब चाय को बाइकआउट कर दें, मतलब एक बीस रुपए का कप जो है उसको बाइकआउट कर दें। और हम देखते हैं कि पाकिस्तान को मतलब ग्रो करना चाहिए, हम तो दिन ब दिन डाउन आते जा रहे हैं और फजूल सी स्टेटमेंट्स आ जाना, लोग तो हमारी जो गवर्नमेंट है वो तो कुर्सी कुर्सी खेल रही है बस, और तो किसी को पाकिस्तान की पड़ी नहीं है।
किस किस तरह की फजूल स्टेटमेंट मसलन?
ये स्टेटमेंट फजूल है हुई ना कि मतलब चाय को बाइकआउट करते भाई, इसके अलावा और भी दुनिया में इतने बड़े मसाइल हैं, वो कहते हैं ना और भी गम है ज़माने में चाय को छोड़ने के अलावा, राहतें और भी है वसल की राहत के सिवा। तो ये बताइएगा कि आपको क्या नज़र आ रहा है पाकिस्तान का फ्यूचर?
पाकिस्तान का फ्यूचर इंशाल्लाह ब्राइट है। और इंशाल्लाह
अगर ब्राइट है तो फिर इस तरह की फजूल सी स्टेटमेंट्स आ जाना, ऊपर से इकॉनमी की क्राइसिस दिन ब दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, इंपोर्ट बैन की हुई है, इंपोर्ट अगर बैन की हुई है तो हमारे पाकिस्तान में जो बिजली की अभी देख लें ये नौ बजने वाले हैं और तो ये सारी मार्केट जो हैं वो बंद हो रही हैं और इलेक्ट्रिसिटी तो ना दिन में आती है ना रात में आती है। जो मुल्क की जो सिचुएशन है वो आपके सामने है, तो क्या देख रहे हैं पाकिस्तान का फ्यूचर?
ये यकीनन बुरा फ़ैसला है। ईद आने वाली है, ये आप देख रहे हैं कि फैमिलीज़ यहाँ पर जल्दी जल्दी शॉपिंग समेट रही हैं, तो ईद पे तो ऐसा नहीं होना चाहिए। देखें अभी लाइट बंद होगी, नौ बजने वाले हैं, तो आपके मोबाइल की जो है ना रोशनी भी कम हो गई होगी।
ऐसा ही है।
तो बात यह है कि ये बुरा फैसला है, ये जल्दी कम से कम ग्यारह बजे तक तो लोगों को ये इजाज़त होनी चाहिए वैसे। बाकी जो
जब बिजली ही नहीं होगी सर तो कहाँ पे ये ग्यारह ग्यारह क्या ये मतलब इनका पावर शॉर्टेज की वजह से इन्होंने चाइना के पैसे पे नहीं किए तो पावर शॉर्टेज तो होनी ही होनी थी। कर्जे नहीं पे करेंगे, बिजली के पैसे नहीं पे करेंगे तो फिर पावर शॉर्टेज होगी। वो सिर्फ आवाम को लॉलीपॉप दिया हुआ है कि भाई नौ बजे मार्केट्स बंद कर दो, इससे ये होगा कि बचत बचत होगी, बचत होगी तो और साथ साथ जो बिज़नेस जो है वो वैसे ही खाना ख़राब हुआ हुआ है। पंजाबी की कहावत है, किसी गरीब बंदे से जाके पूछ ले तो उन्होंने कहना सारा कुछ खाना ख़राब ही हो गया है। तो ये जो इनकी स्टेटमेंट्स हैं और बिज़नेस जो आपके सामने पाकिस्तान की बिज़नेस की जो सिचुएशन है, आप क्या कहना चाहेंगे?
बिज़नेस की सिचुएशन पाकिस्तान में,
आपको पता है टेक्सटाइल मार्केट्स जो हैं उनको गैस ना सप्लाई होने की वजह से वो सारी टेक्सटाइल मार्केट्स बंद हो गई हैं। 45 परसेंट पाकिस्तानी जो जो है वो बेरोज़गार हो गए हैं। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताई है।
हम्म हम्म पाकिस्तान में बिज़नेस पहले कहाँ अच्छा था यार। मतलब आप देखें कि कोविड के बाद से, कोविड एक पूरी दुनिया में एक आलमी वबा है, डिज़ास्टर आया पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, तो कोविड के बाद से तो किसी का बिजनेस भी नहीं चला यार।
हम्म हम्म हम्म
मतलब इस तरह से आप देखें कि जो मिडिल क्लास था वो लोअर मिडिल क्लास हो गया, जो लोअर मिडिल क्लास था वो बिल्कुल ही गरीब हो गया, मजदूर तबके में आ गया वो।
ऐसे ही है।
तो कोविड के बाद से अगर आप कहें कि किसी भी मुल्क को अगर आप उठा के देख लें तो उनका बिज़नेस डाउन ही हुआ है, ऊपर नहीं गया है।
सही सर, वो तो बात आपकी बिल्कुल बजा है कि वो कोविड के बाद से तो अब भी तो मुझे लगता है जिस तरह ये मार्केट्स बंद कर रहे हैं, जिस तरह ये क्राइसिस हो रहे हैं, पावर शॉर्टेज हो रही है, मुझे तो लग रहा है कि कोविड तो अभी तक हमारी पाकिस्तान से गया ही नहीं।
हाँ हाँ, ये बड़ी अच्छी बात है कि अब नौ बजे मार्केट्स बंद हो रही हैं, ये यकीनन बुरा फ़ैसला है। ये जिस तरह से दुकानों को बंद किया जा रहा है, अब बिजली बचाने के लिए आप क्या क्या करोगे यार। मतलब
बिजनेस तो वैसे ही ठप हो गया, बिजली भी बचा रहे हैं कि भाई आने वाले टाइम में हमारी इज्जत थोड़ी सी बच जाए।
नहीं, बिजली इस तरह से नहीं बचेगी, लेकिन ये बुरा फ़ैसला है, इनको इसको रिव्यू करना चाहिए।
सही हो गया।
जी, पहली बात तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है पाकिस्तान गवर्नमेंट ने। तो इस पर ये है जो हमारे हमें चीज़ें अवेलेबल ईज़िली अवेलेबल है और हमारी अपनी प्रोडक्ट्स हैं, हमें उनको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इससे एक तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का इशू ख़त्म हो जाएगा और दूसरी बात है अपनी चीज़ें प्रमोट होंगी तो इससे पाकिस्तान को खुद ही फ़ायदा होगा इस चीज़ से। और जिस तरह चाय को इंपोर्ट करते हैं तो उससे बेहतर है अपना मतलब प्रोडक्ट जितनी भी हैं, चाय चाय के अलावा जो लस्सी है, सत्तू है, उसके अलावा बाकी जो मशरूबात हैं, गन्ने का रस है, ऐसी चीज़ों को मतलब एज ए मशरूब लेना चाहिए, ना कि चाय को, ठीक है। और बाकी रही बात चाय की, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ही मतलब जो भी काम होता है, जो भी मतलब अगर कोई चेंज आती है वो आहिस्ता आहिस्ता ही आती है। इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं भाई पाकिस्तानी अवाम जो है वो इस चीज़ को मानेगी और इस चीज़ को प्रमोट करेगी, क्योंकि अपनी चीज़ अपने प्रोडक्ट को मतलब उसको करना, पीना, खाना पीना, वो इससे बेहतर और क्या चीज़ हो सकती है, और एक खालिस चीज़ होगी आपके पास।
सर आपको नहीं लगता कि हमारा हम कितने डाउनफॉल में जा रहे हैं कि भाई चाय जो जो कि सिर्फ तीस चालीस रुपए का एक कप आ जाता था और हम उसको कह रहे हैं कि इम्पोर्ट ही ना करें, भाई हमारी पाकिस्तान का निज़ाम जा कहाँ रहा है आखिर?
तीस चालीस रुपए का एक कप, हमारे यहाँ तो पाँच रुपए या दस रुपए, मतलब अगर बड़ा कप ले लें तो दस रुपए की चाय आ जाती है हमारे यहाँ। आप कहीं भी कहीं भी चले जाएं, दिल्ली बॉम्बे कहीं भी चले जाएं तो दस रुपए में आपको चाय, अच्छी चाय, बिल्कुल अदरक वाली कूट के एकदम दूध वाली बढ़िया चाय दस रुपए में मिल जाती है। तीस चालीस रुपए अगर हम डबल भी कर दें, अगर पाकिस्तान का रुपया डबल है तो बीस पच्चीस रुपए हुए, तब भी महंगी है चाय वहां पे, चाय बड़ी महंगी है यार वहां पे।
ये बात तो नहीं है इम्पोर्ट ना करे तो वो, ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर चीज़ आती है ना अपनी मतलब पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स, जिस तरह आपने बताया लस्सी है, तो उसमें इतनी कोई स्ट्रगल नहीं है। बाकी ठीक है चीज़ें हैं इम्पोर्ट करते हैं, वो चीज़ें भी ठीक हैं। और जिस तरह आप देख लें इंडिया को, हम रिलेट करता हूँ इस चीज़ से, इंडिया ने हर बात पे उन्होंने कहा मेड इन इंडिया हर चीज़ होनी चाहिए। जिस तरह उन्होंने क्राफ्ट बनाए अपने मेड इन इंडिया बना रहे हैं, उसके अलावा बाकी भी मतलब बहुत सारे मामलात में उन्होंने कहा भी हम इंडिया की चीज़ें, इंडिया का प्रोडक्ट को और हर चीज़ को प्रमोट करेंगे। इस तरह पाकिस्तान को भी चाहिए कि एज ए नेबर अगर देख लें, अगर उनको मतलब एक आ, मतलब एक अपना उनका एक लेवल है, उस लेवल को देखते हुए फिर वो देखें तो उससे बेहतर यही है जो पाकिस्तानी प्रोडक्ट उनको प्रमोट करें। और वही बात चीज़ अच्छी चीज़ होती है जो अपनी अपनी बनाई हुई चीज़ को मतलब प्रमोशन मिल जाए तो उससे एक तो ज़रा मुबादले पर अच्छा असरात होंगे, कोई इशू नहीं होगा, इंपोर्ट करनी नहीं पड़ेगी कोई चीज़ भी।
आपको लगता है कि हम अपने मुल्क में जो चीज़, आपको लगता है कि हम अपने मुल्क में चीज़ें बना रहे हैं?
जी, आहिस्ता आहिस्ता काम चल रहा था इमरान खान के दौर में, लेकिन अब तो जैसी हुकूमत पी डी एम तेरह चौदह जमातें इकट्ठी मिल के आई, मुझे नहीं लगता अब कोई ऐसा कोई काम होगा, क्योंकि पहले इमरान खान का ये विजन था भाई जो चीज़ भी हो पाकिस्तान में बने और पाकिस्तान में बिके, लेकिन अब मुझे नहीं लग रहा ऐसे मामलात होंगे। तो अल्लाह करे दोबारा इमरान खान आए और दोबारा वही प्रोडक्ट और वो चीज़ें बनना शुरू हो जाए पाकिस्तान में।
अगर इमरान खान साहब आ गए तो जो हालत नज़र आ रही है ना वो भी नहीं रहनी।
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, उसके हम बंदे ना यही सोच रहे हैं भाई इमरान खान आगे आगे चलता जाए, पीछे पीछे नया पाकिस्तान बनता जाए, ये चीज़ नहीं है। उसकी जो
आपको लगता है कि पाकिस्तान नया नया पाकिस्तान बन गया?
बना नहीं है, नया से पुराने में फिर दोबारा आए हैं और वही चीज़ें, घी देख लें, तेल देख लें, अब खुद आपको पता है आप सफ़र करके आती है कितने रुपए लीटर डाल डलवा के आप आते हैं। तो ठीक है महंगाई होगी, आवाम को मतलब सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, लेकिन इतना भी नहीं जितना भी एकदम इन्होंने शुरू कर दिया है। और बाकी रही बात इमरान खान की जो पॉलिसियों के बारे में बात करता हूँ, उसकी लॉन्ग टर्म पॉलिसी उसकी शॉर्ट टर्म ये नहीं थी भाई एकदम ही तब्दीली आ जाए, उसकी आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आनी थी। और ये भी सारे आवाम को भी पता था, लेकिन अब आवाम को बहुत ज़्यादा वाज़ेह हो रहा है भाई पी डी एम आई है और किस तरह मामला चेंज हो रहे हैं और पाकिस्तान के किस तरह आवाम जलील हो रही है।
जलील तो पहले भी हो रही थी और अब भी हो रही है, अब ज़्यादा हो रही है।
नहीं नहीं, एक्चुअली पहले
फ़र्क बस यही है कि पहले ज़्यादा, पहले कम हो रही थी, अब ज़्यादा हो रही है।
नहीं नहीं, काम की बात अब आपने खुद कह दी, काम की बात आ रही है। अब आहिस्ता आहिस्ता मामला ठीक होते हैं, एकदम ठीक नहीं होते। और इन्होंने आके एकदम हर चीज़ की कीमत इस तरह बढ़ाई है जो गरीब अवाम वो पिस के रह गई है। अब वही जो कुकिंग ऑयल था उसको देख लें, अब कुकिंग ऑयल तकरीबन पहले था 400-500 तक का, अब 700-800, अब दोबारा भी उन्होंने टैक्स इम्पोज करना है। जो आईएमएफ से ये दोबारा मुआहदा कर रहे हैं उसमें यही तय पाया है जितना बजट आपने पेश किया उससे 10 गुना कम बजट करें, इस मामला मतलब मामला ठीक हो तब उनको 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 दूसरी किस्त मिलेगी आईएमएफ से। और बाकी चाइना फिर भी हमारी हेल्प करता है, पहले भी हेल्प की उनने, अब भी हेल्प की, उनने अपने पास से कुछ मतलब कर्ज़ा पाकिस्तान को दिया जिससे थोड़ा स्टेबल हुआ है। लेकिन अब भी हमारे जो पीडीएम है उसका उसकी निगाह आईएमएफ के कर्ज़े पर ही है, बस जैसे वो मिलेगा। हमें ये समझ नहीं आती भाई कर्ज़ा लेके फिर हम कहते हैं हम अच्छी तरक्की की तरफ जा रहे हैं, ये तो कोई नहीं चीज़ ना। अपने प्रोडक्ट बनाए, अपनी चीज़ें बनाएं, इससे बेहतर होगा, पाकिस्तान की प्रमोशन भी होगी ओवरऑल पूरी पूरे वर्ल्ड में, और साथ साथ में पाकिस्तान के प्रोडक्ट सेल भी होंगे और पाकिस्तान को इससे मुनाफा भी होगा।
कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनसे ये दरख्वास्त की है, उनको एडवाइस किया है कि आप अपने कॉलेजेस, स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ में ये कहें स्टूडेंट्स को कि वो चाय का बॉयकॉट करके जो है सत्तू और लस्सी पे आ जाएं। क्या कहना चाहेंगे पाकिस्तान की जो क्राइसिस है और इस तरह की फजूल की स्टेटमेंट्स आ जाना, क्या कहेंगे कि पाकिस्तान आप कहाँ पे देख रहे हैं?
पहुंची वहीं पे खाक जहाँ का खमीर था। हम देसी लोग थे, पहले भी सत्तू लस्सियाँ पीते थे, फिर ये हमारे पास विलायती निज़ाम आ गया और हमने चाय पीना, कॉफ़ी पीना, कैपुचिनो और पता नहीं क्या क्या हमने शुरू कर दी। तो शायद हुकूमत चाह रही है हमें दोबारा वापस ले जाएं आज से पचास साल सौ साल पीछे, या शायद उससे भी ज़्यादा पीछे हम सत्तू लस्सी पीते होंगे। तो ये अवाम का सत्तू निकालने वाली बात है। बिल्कुल ये बड़ा अनमेच्योर सा बयान है एक हुक्मरानों को। लेकिन देखें कि इमरान खान को कि इमरान खान कट्टे बच्चों की, मुर्गियों के अंडों की बातें करता है। आज ये आगे, पहले इन्होंने कहा जी <laughs> कि हम अपने कपड़े बेच देंगे, अब ये कह रहे हैं कि आप चाय ना पिएँ, कल को ये कहेंगे कि जी आप सांस ना लें, एक तरफ से लें एक तरफ से ऑक्सीजन बचाएं। तो इस हैफ है इस हुकूमत पे कि इतनी अनमेच्योर हो गई है। अगर संजीदगी से देखा जाए तो ये बयान बिल्कुल बचकाना है। चाय पीने से कम या ज़्यादा से तो इकॉनमी को फ़र्क नहीं ना पड़ेगा। या तो आप बिल्कुल ही कोका कोला पेप्सी का बॉयकॉट करके गन्ने का रस पिलाएँ सबको, फिर है ना जो बड़े मल्टी नेशनल ब्रांड्स हैं जो कमा रहे हैं, चाहे कोई कितनी पी लेता है इस गर्मी में, मतलब मैं तीन कप बड़ी हद पी सकता हूँ, आम सर्दी में हम पाँच से छः कप पी लेते हैं। तो आप कोका कोला का बाइकाट करवाएं ना, आप कहते हैं जी हम कोका कोला इस मुल्क में नहीं बिकने देंगे, आप हुक्मरान हैं, आप करें बाइकआउट, आप करें कि हम एनर्जी ड्रिंक्स जो हैं वो बूस्टर ड्रिंक्स नहीं बिकने देंगे, हम माल्टा बेचेंगे, माल्टे का जूस, गाजर का जूस, आम का जूस। तो ये बिल्कुल अनमेच्योर है और मैं समझता हूँ कि ये बेवकूफ़ाना बिल्कुल उनका ये बयान है।
तो आप जो देख रहे हैं पाकिस्तान की जो इकॉनमी की क्राइसिस है वो भी अरूज पे जाते जा रहे हैं और हम देखते हैं कि मुल्क जा किस सिमत में रहा है। आखिर आप क्या कहना चाहेंगे, ऊपर से चाय और इस तरह की फजूल सी स्टेटमेंट्स आ जाना, आप पाकिस्तान का फ्यूचर क्या देख रहे हैं?
फ्यूचर तो इंशाल्लाह पाकिस्तान का ब्राइट होगा, लेकिन
कैसा ब्राइट हो गया ये तो बताएं।
देखें चेंज तो आना है, आज नहीं तो आज नहीं तो कल सही चेंज तो आना है। लेकिन इस वक्त जो गवर्नमेंट है, आज दो महीने हो चुके हैं, दो महीने से भी ज़्यादा इनको गवर्नमेंट में आए, अभी तक इनका कोई प्लान सामने नहीं आया, इकनॉमिक कोई प्लान प्लान सामने नहीं आया किस तरह से महंगाई को कंट्रोल करेंगे। और और तो और बात रही, पंजाब में अभी तक वो बजट जो है वो मंजूर नहीं करा सके।
वैसे प्लान तो चार साल इमरान खान भी रह के गए हैं, उन्होंने कौन सा प्लान दे दिया? महंगाई तब भी बढ़ी, करप्शन इंडेक्स में आप सबसे ज़्यादा ऊपर चले गए, मतलब इतना ज़्यादा करप्ट हो गया चार साल में पाकिस्तान की पूछिए मत। आ, चार साल में आपने इतने ज़्यादा कर्जे ले लिए कि पिछले आ, क्या कहते हैं वो इकहत्तर साल में जितने कर्जे नहीं लिए गए उतने तो चार साल में उसके बराबर करीब करीब उतने चार साल में इमरान खान ने ले लिए। अट्ठावन परसेंट कर्जा जो था वो इकहत्तर साल में लिया गया है जितना टोटल कर्जा है, और करीब बयालीस फीसदी कर्जा सिर्फ चार साल में ले लिया गया है टोटल कर्जे का। तो आप सोचिए कि इमरान खान कहाँ लेके गए। इमरान खान आ, हर देश से अपना बिगाड़ करवा बैठे, अमेरिका से बिगाड़, भारत से बिगाड़, हर तरफ से। उसके बाद आप कहते हैं कि जी बहुत बढ़िया हो रहा है। चलिए,
और इतने सारे क्राइसिस हैं, कोई इनका प्लान नहीं है। जो इनका असल इनका जो प्लान था वो ये था कि आना है, एन आर ओ लेना है, अपने केसेस ख़त्म करवाने हैं और नैब में इस्लाहात करवानी है।
तो पाकिस्तान का तो कोई नहीं सोच रहा ना, फिर पाकिस्तान का सोच रहे हैं वो बस अपने नैब के केसेस जो है वो ख़त्म करवा रहे हैं। कोई चोर है तो कोई जो है वो सीना जोरी करता है, कोई आ, मतलब यहाँ पे कोई इंसाफ की बात तो कोई करता नहीं है। तो क्या कहना चाहेंगे?
अच्छा, पाकिस्तान का सोचने वाले बहुत हैं, लेकिन जो पाकिस्तान का सोचता है ना उसे कोई आगे आने नहीं देता। आ भी जाए किसी ना किसी तरीके से आ भी जाए तो उसको कोई टिकने नहीं देता।
तो आने वाले टाइम में पाकिस्तान का फ्यूचर क्या देख रहे हैं?
पाकिस्तान का फ्यूचर इंशाल्लाह ब्राइट है, अल्लाह पाक पाकिस्तान
पता नहीं कैसा सर ब्राइट है, जो हालात मामलात लग रहे हैं। बहुत अफसोस से मुझे कहना पड़ रहा है कि बहुत ज़्यादा जो है क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं और पाकिस्तान जो है आ, बस आ, मतलब किसी किस्मत के भरोसे ही चल रहा है।
पाकिस्तान इंशाल्लाह ता क़यामत सलामत रहेगा इंशाल्लाह, और पाकिस्तान बना ही ला इलाहा इल्लल्लाह पे और इंशाल्लाह ता क़यामत सलामत रहेगा। पाकिस्तान को कुछ नहीं होगा, लोग आते जाते रहेंगे, गवर्नमेंट्स आती जाती रहेंगी और पाकिस्तान इंशाल्लाह ता क़यामत रहेगा, सलामत रहेगा। लेकिन चूँकि आपको पता है कि जब गवर्नमेंट तब्दील होती है तो पॉलिसीज़ चेंज होती हैं। अब पिछली गवर्नमेंट की पॉलिसी कुछ और थी, उन्होंने भी बड़े मुश्किल फ़ैसले किए, बड़े मुश्किल टाइम दिखाया आवाम को। इस गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसी है, अपना माइंडसेट है, तो ये जिस तरह के लेके चल रहे हैं, देखें असल एहतसाब जो है ना वो तो अवाम ने करना है। वो जब वोट डालेगी अवाम, वो कच्चा चिट्ठा खुल के सामने आ जाएगा।
अच्छा, तो सर क्या पाकिस्तान का फ्यूचर देख रहे हैं इस तरह के स्टेटमेंट्स और पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की इकोनॉमिक क्राइसिस जो है बढ़ते ही जा रहे हैं, ऊपर से पाकिस्तान जो है इस तरह की जो मतलब गवर्नमेंट जो है पाकिस्तान का कुर्सी कुर्सी खेल रहे हैं सारे, ठीक है, किसी को पाकिस्तान की नहीं पड़ी बल्कि वो कुर्सी कुर्सी खेल रहे हैं। आप क्या कहना चाहेंगे कि पाकिस्तान का फ्यूचर आप आने वाले टाइम में क्या देख रहे हैं?
देखिए, बानी पाकिस्तान का एक कौल सुनहरी कौल है कि there is no power on earth that can undo Pakistan. मुझे लगता है शहबाज शरीफ ने इस कौल ਦੇ ਨਾਲ जो है ना उसके साथ उसने पंगा लेना शुरू कर दिया कि अगर कायदे ने कहा कोई नहीं मिटा सकता, मैं मिटा के दिखाऊंगा। खुदा
वैसे देखा जाए तो एक बार तो आधा मिट चुका है ना पाकिस्तान 1971 में। वो भाई साहब कह रहे थे कि कयामत तक सलामत रहेगा, तो पाकिस्तान बनने के कितना सैंतालीस में बना पाकिस्तान और इकहत्तर में हो गया ये, तो तीन साल उधर और इक्कीस साल उधर, तो चौबीस साल में तो आधा पाकिस्तान चला गया, नामो निशान मिट गया, सलामत ही नहीं रहा पाकिस्तान। अब ये कह रहे हैं कि no one can undo Pakistan, तो आधा तो चला ही गया है ना, बाकी जो बचा है आधा उसको बचा लीजिए। ये जो मुगालते में आप लोग रहते हैं ना, ये बड़ा अजीब सा मामला है, मुगालते में रहेंगे। चलिए,
का वास्ता कुछ रहम करें इस कौम पे। दो सौ चौंतीस पैंतीस रुपये आपने ऑलरेडी पेट्रोल कर दिया है, इस पर भी आप समरी हर साल करते हैं और फिर लोगों को ये ढकोसले सुनाते हैं कि जी वज़ीर आज़म साहब समरी पे साइन करते हुए रो पड़े, आप दीदा हो गए। तो मैं अल्लाह ताला से डरता हूँ, मुझे अपने पाकिस्तान से, अपने मुल्क से, अपनी कौम से, अपने भाइयों से, सबसे अपने आप से सबसे प्यार है। मैं चाहता हूँ कि ये मुल्क जो है तरक्की करे, खुशहाल रहे, लेकिन खुदा ना खास्ता खुदा ना खास्ता ये अगर रहे तो हम दस साल पीछे अभी जा चुके हैं। अगर ये मज़ीद रहते हैं तो हम पता नहीं पचास साल सौ साल कहाँ पे पीछे चले जाएंगे और कहाँ से हमें दोबारा जो है वो भुट्टो साहब ने कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन एटम बम बनाएंगे, तो एटम बम हमने बना लिया, लगता है घास अब इन्होंने खिलानी है हमको, वो जो रह गई थी घास। तो खुदा का रहम वास्ता है, हम पर रहम करें, हमें जीने दें और पाकिस्तान को चलने दें। पाकिस्तान एक बहुत खूबसूरत मुल्क है, खूबसूरती के लिहाज से, वसाइल के लिहाज से, अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों के लिहाज से अवाम यहाँ पे बड़ी प्यार करने वाली है और सब मिले जुले हैं। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तानी के जितने भी हुक्मरान हैं, ख्वाह वो अपोजिशन है ख्वाह वो हुकूमत है, इन सबको मिलकर बैठना चाहिए और पाकिस्तान के लिए, बिल्कुल पाकिस्तान के लिए खालिसतन जो है इनको सोचना चाहिए ताकि पाकिस्तान जो है वो चल सके और दुनिया पर रह सके।
पहली बात तो ये है कि चाय अगर कम पीने से पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर होती है ना, तो मैं कहता हूँ सही, इससे जो है ना आसान कोई हल हो ही नहीं सकता। कितनी ये अजीब और बेवकूफ़ों वाली बातें हैं जी, चाय कम पियो, दो कप जहाँ पीते हो वहाँ एक कप पी लो, आपकी इकोनॉमी बेहतर हो जाएगी। भाई कितनी जहलाना बात है, कितनी इलिटरेट लोगों की ये ये एक स्ट्रेटजी है। दूसरी बात यह है कि चलो अगर दूसरा एस्पेक्ट देखें तो चाय से बेहतर ही है कोई सत्तू गोंद कतीरा पिएँ या आप जो है ना वो दूसरा जो है कुछ मशरूबात पिएँ। गर्मी जितनी है ना, हीट वेव चल रही है, फोर्टी वन फोर्टी टू टेम्परेचर जा रहा है, तो उस हिसाब से चलें सत्तू लस्सी भी ठीक ही है, लेकिन ये कोई इतना अच्छा कोई स्टेप नहीं है, कोई इतना जो ना अक्लमंदाना कोई बात नहीं है जो आप लोगों को और पाकिस्तानी अवाम को कह रहे हो जी चाय कम कर दो। और दूसरा ये है कि चाय जो है वो इश्क बन चुका है लोगों का ना, और फिर ख़ास तौर पे जो आशिक लोग हैं वो तो गर्मियों भी नहीं चाय छोड़ते। चाय एक रोमांस है पाकिस्तानी पब्लिक का, तो वो चाय कम नहीं हो सकती, चाहे जितनी मर्जी ये पाबंदियाँ लगा दें।
तो वो ये बताएं आप, ये रोमांस को लेकर ये बताएं आप कि पाकिस्तान का फ्यूचर क्या देख रहे हैं आप इसको, मतलब जो हमारी इकोनॉमी की क्राइसिस वो तो बहुत तेज़ी से बढ़ते ही जा रहे हैं और इस तरह की जाहिलाना स्टेटमेंट आ जाना हमारी गवर्नमेंट की जानिब से, तो क्या कहेंगे?
देखें, ये बड़ी इडियोटिक परफॉर्मेंस है पीएमएलएन गवर्नमेंट की, और ख़ास तौर पे अहसन इकबाल साहब जिस तरह कह रहे थे कि दो कप कहाँ चाय पीते हो, एक कप पियो, ठीक है ना, तो ये हमारी बातें हमारी समझ में तो नहीं आती। दूसरा ये है कि जो लोग मना कर रहे हैं ना, इनके दफ्तरों में ट्वेंटी फोर आवर्स चाय चलती रहती है। ये घरों में चाहे चार चार कप पीते हों, लेकिन लोगों को मना करना है, लोगों को कहना बिजली कम इस्तेमाल करो, घर एसी छोड़ के चिल्लर लगे हुए हैं और इनके नौकरों के कमरे में भी लगे हैं जो ट्वेंटी फोर आवर चलते हैं, कभी बंद ही नहीं होते। सबसे पहले तो सेल्फ एनालिसिस करें, अपना करैक्टर खुद देखें कि हम लोग क्या हैं, ठीक है। बड़े बड़े ऑफिस जो हैं, गवर्नमेंट के जो अदारे हैं, स्पेशली पीएम हाउस जो है और उसके बाद जी एच क्यू है या जो भी हैं, उधर बिजली की बचत करें ना। बड़ी बड़ी सनतें हैं जो बड़ी बड़ी जो फैक्ट्रीज़ हैं, वहाँ बिजली की बचत करें। उसके बाद जो पाकिस्तानी अवाम को कहें, छोटे छोटे करियाने हैं, छोटी छोटी दुकानें हैं, उनकी नौ बजे लाइट बंद कराने से उनकी रोज़ी पे टांगे ना मारें, ठीक है ना। उसके बाद पहले अपना एनालिसिस करें, खुद देखें कि हम कितने को बचत कर रहे हैं। बीस बीस पच्चीस पच्चीस गाड़ियाँ लेकर प्रोटोकॉल में घूम रहे हो, वह पेट्रोल लगती हैं, वो कहीं पानी से नहीं चलती।
थैंक यू जी। तो व्यूवर्स, आपने पाकिस्तानी आवाम की राय तो जानी। उम्मीद करती हूँ मेरा आज का प्रोग्राम आपको बेहद पसंद आया होगा। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए मेरा YouTube channel. Thank you so much.
तो दोस्तों वीडियो ख़त्म हो गया है और देखा बड़े अच्छे जवाब आए और सही सी बात है कि ये क्या बात हो गई कि आप चाय कम पीनी कर, चाय पीनी कम कर दो तो इससे इकॉनमी सुधर जाएगी। ये ऐसा पाकिस्तान में ही हो सकता है। और लेकिन ये तो हो गई चलो एक तरफ की बात, लेकिन ये है कि भा, भारत कह रहा हूँ, पाकिस्तान की इकॉनमी बहुत ज़्यादा बुरे दौर में है। मतलब एक तरह से कहें तो बस आईसीयू में लेटी है इकॉनमी और वेंटिलेटर पर उसको जिंदा रखा गया है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो पाकिस्तान का भविष्य मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा नज़र नहीं आ रहा है और ये क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ने वाली है। ये जो महंगाई आपको अभी दिख रही है ये कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान के लोग जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं, यकीन मानिए ये जो महंगाई अभी आप झेल रहे हो ये कुछ भी नहीं है, इससे दो गुनी और महंगाई होनी है। सरकार के पास और कोई चारा नहीं है, सरकार के पास चीज़ें मंगाने को पैसे नहीं है, सरकार के पास पेट्रोल गैस खरीदने को पैसे नहीं है, सरकार के पास, आपकी सरकार के पास सैलरी देने के पैसे नहीं है। अब आप सोचिए कि बिजली कटेगी तो बेचारों का दुकानें बंद होगी, दुकानें बंद होगी तो दो पैसे कम आएंगे, दो पैसे कम आएंगे तो बेचारे क्या करेंगे। आटा महंगा हो रहा है, चीनी महंगी हो रही है, गैस महंगा हो रहा है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, बिजली महंगी हो रही है, कहाँ से पे करेंगे? तो यकीन मानिए पाकिस्तान की बहुत बुरी हालत होने वाली है। और चाइना को आप लोग दोस्त कहते हैं, चाइनीज़ कंपनी जितनी पावर कंपनीज हैं वो तो पहले ही कह चुकी हैं कि भैया हमारा बकाया दो नहीं तो हम बिजली काट रहे हैं, और इसीलिए वो बिजली काट रहे हैं। आपको जो बिजली की कमी दिख रही है वो इसीलिए क्योंकि चाइनीज़ पावर कंपनियों ने बिजली काटना शुरू कर दिया है क्योंकि उसके पैसे पे नहीं किए गए। तो जाहिर सी बात है कि आने वाले वक्त में ये मत सोचिए, चाइना विशुद्ध बिजनेसमैन है कंट्री, वो अपना नुकसान देख रहा है, उसने अपना भरपाई करनी शुरू कर दी कि भैया हम ना दे रहे बिजली। तो आप समझिए इस बात को। और आ, मुश्किल बढ़ने वाली है, लोगों की सबसे ज़्यादा मुश्किल बढ़ने वाली है, क्योंकि सही बात कह रहे थे वो भाई साहब कि जीएचक्यू की बिजली बंद कराओ, जो पीएम हाउस है उसकी बिजली बंद कराओ, एसी बंद कराओ, वहां पे बड़ी मात्रा में बिजली खर्च होती है, तो वहां पे कभी ना लाइट बंद होगी ना एसी बंद होगा, कुछ नहीं होगा।
सारा बैन जो है वो आम आदमी पर लगेगा। तो इस चीज से और ज्यादा मुश्किल बढ़ने वाली है। तो उम्मीद करता हूं कि पाकिस्तान के अवाम ज्यादा ना पिसे, लेकिन मुझे लग नहीं रहा है कि ऐसा होगा, क्योंकि हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।